दोस्तों आज की डेट में Aadhar Card के साथ Mobile Number लिंक रहना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हम ऑनलाइन कुछ भी अकाउंट खोलने जाते हैं या फिर कोई भी वॉलेट एक्टिवेशन करने जाते हैं तो आधार नंबर डालना पड़ता है और आधार नंबर पर ऑथेंटिकेट करके जो ओटीपी आता है हमारे Mobile Number पर। बट अगर Mobile Number अगर लिंक नहीं रहेगा तो ओटीपी कैसे आएगा? तो आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ अपने Aadhar Card के साथ Mobile Number कैसे लिंक कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो अगर थोड़ा बहुत अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस Website के ऊपर आना है, इसका जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और इस Website के ऊपर आने के बाद नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा बुक एंड अपॉइंटमेंट का ऑप्शन, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको सिंपली सिलेक्ट your city और लोकेशन करना है। आपका जो नियर बाई सिटी या फिर लोकेशन है आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद सिंपली करना है प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट। और प्रोसीड टू बुक अपॉइंटमेंट करने के बाद आपका Mobile Number डालना है और यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है और करना है जनरेट ओटीपी। जनरेट ओटीपी करने के बाद आपके Mobile Number पर एक ओटीपी रिसीव होगा और यहाँ पे ओटीपी डाल के सिंपली करना है वेरीफाई ओटीपी। और वेरीफाई ओटीपी करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेसिडेंट टाइप, यहाँ पे रेसिडेंट सिलेक्ट रहेगा। यहाँ पे आधार नंबर डालना है और यहाँ पे आपका नाम डालना है, Aadhar Card पर जो भी नाम है। और यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप, यहाँ पे डॉक्यूमेंट सिलेक्ट रहेगा। यहाँ पे आपका स्टेट सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं स्टेट सिलेक्ट कर लेता हूँ। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सिटी सिलेक्ट करना है, आपका जो भी सिटी है। उसके बाद आधार सेवा केंद्र सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद सिंपली करना है नेक्स्ट। और नेक्स्ट करने के बाद पर्सनल डिटेल्स में आप देख सकते हैं select fields to be update, क्या आप अपडेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे न्यू Mobile Number, इसलिए यहाँ पे टिक मार्क लगाएंगे न्यू Mobile Number बॉक्स पर। और टिक मार्क लगाने के बाद आपका जो Mobile Number है यहाँ पे दिखाई देगा, जो नंबर को आप लिंक करना चाहते हैं यहाँ पे सिंपली करना है नेक्स्ट। और यहाँ पे नेक्स्ट करने से पहले दिखा दूँ जो एप्लीकेबल फी है फिफ्टी रुपीज़, टोटल आपको फिफ्टी रुपीज़ पे करना है ऑनलाइन। तो यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद कैलेंडर टाइप का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे कैलेंडर में डेट एंड टाइम आपको सिलेक्ट करना है। रेड मतलब अवेलेबल नहीं है, व्हाइट मतलब स्लॉट खाली है। तो यहाँ पे मैं तेईस तारीख को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे कोई भी टाइम मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ अपने हिसाब से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन में टाइम, डेट एंड यहाँ पे पूरा एड्रेस है। और यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे और करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा, एप्लीकेशन रिव्यू जो कि फाइनल स्टेप है। और यहाँ पे फाइनली आपको करना है सबमिट। सबमिट करने के बाद करना है ओके। और ओके करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको पेमेंट करना है। यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे पेमेंट मोड ऑनलाइन। इसके बाद सिलेक्ट पेमेंट गेटवे, यहाँ पे पे you and करेंगे मेक पेमेंट। यहाँ पे debit card, credit card, net banking कुछ भी आप सिलेक्ट करके पेमेंट कर सकते हैं।
और जैसे आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाता है आपके मोबाइल पर मैसेज आ जाएगा जो कि आपका अपॉइंटमेंट सक्सेसफुली बुक हो चुका है। और उसी टाइम एंड डेट में जाके आपको उसी एड्रेस पर विजिट करके Aadhar Card के साथ Mobile Number लिंक कराना है नियर बाई आधार सेवा केंद्र में जाके। दोस्तों आपको दिखा दिया किस तरीके से Aadhar Card के साथ Mobile Number लिंक कर सकते हैं। इस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।